Dear student, we have to discuss about the teaching technique storytelling. हम इससे पहले डिस्कशन के ऊपर बात कर रहे थे। टीचिंग टेक्निक के अंदर एक टेक्निक जो है वो हमारी डिस्कशन है, जिसके अंदर हमने बात की कि किस तरीके से हम बच्चे का ओपिनियन जान सकते हैं, किस तरीके से अपनी बात बच्चों तक पहुंचा सकते हैं, किस तरीके से बच्चे आपस में शेयर कर सकते हैं और डिस्कस कर सकते हैं। वो भी एक मेन रोल प्ले करता है हमारी बिहेवियर डेवलपमेंट के अंदर। दूसरा जो बड़ा रोल प्ले करता है वो हमारे पास है स्टोरी टेलिंग। स्टोरी टेलिंग के अंदर जो है ना दो इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। एक तो ये है कि बच्चे बड़े शौक से सुनना चाहते हैं, उनका इंटरेस्ट डेवलप होता है। दूसरे नंबर पे आप जो उसका मॉरल है उसके ज़रिए बच्चों के माइंड को बेहतर कर सकते हैं, उनका जो बिहेवियर डेवलपमेंट प्रोसेस है उसको आप बेहतर कर सकते हैं। अब स्टोरी टेलिंग जो है वो बुनियादी तौर पे दो तरह से है। एक तो ये है कि प्री स्कूल लेवल के ऊपर आपने बच्चों को स्टोरियाँ सुनाई, बच्चे ने बड़े गौर से आपकी बात सुनी, कहानी को बड़े गौर से सुनता रहा, उसके बाद उसने उसको अंडरस्टैंड किया और फिर हमने जो उसको एक मॉरल बताना था, हम ना वहाँ पे जो एक डेवलपमेंटल प्रोसेस था वो समझाने में भी कामयाब हो गए। प्री स्कूल करिकुलम के बाद जो नेक्स्ट क्लासेस हैं वहाँ पे आप इससे एक रीडिंग का कंपोनेंट भी कंप्लीट कर सकते हैं कि बच्चों को मुख्तलिफ सोसाइटी की, मुख्तलिफ ओल्ड सोसाइटीज़ की इन्वायरमेंट से रिलेटेड आपने उनको कहानियाँ सुनाई, बच्चों ने सुनी, या आपने उनको बताया कि ये कहानी आप पढ़ें, उन्होंने शौक़ से वो कहानी पढ़ी और पढ़ने के बाद फिर आपने उसके साथ वो कहानी डिस्कस कर ली। आप जैसे आम तौर पे देखें स्कूल के अंदर आप बच्चों को समझाते हैं लालच बुरी बला है, वो एक छोटी सी स्टोरी है, हालांकि वो एक कुत्ते वाली स्टोरी है जिसके अंदर आप उसको बताते हैं कि जी एक कुत्ते ने गोश्त का टुकड़ा लिया और वो लेने के बाद वो नदी के किनारे चला गया, वहाँ पे उसने पानी के अंदर देखा, पानी के अंदर देखने के बाद उसने देखा कि एक दूसरा कुत्ता जो है उसके पास भी गोश्त का टुकड़ा है, वो उसके छीनने के लिए उसने जैसे ही भौंका तो उसका अपना टुकड़ा भी ज़ाया हो गया। अब देखें, ये इस किस्म की छोटी छोटी स्टोरीज, इस किस्म के सॉन्ग्स और इस किस्म की जो चीज़ें हैं हमारे पास, इससे आप दो काम ले रहे हैं। उसकी लिसनिंग भी बेहतर हो रही है, उसका बिहेवियर भी बेहतर हो रहा है, बिहेवियर डेवलपमेंट प्रोसेस भी हो रहा है। और जब आप उसको रीड करने के लिए कहते हैं तो आप उसकी रीडिंग स्किल भी बेहतर हो रही है, बिहेवियर भी हो रहा है। और जब आप उसको राइट करने के लिए कहते हैं तो इसका मतलब है अब उसकी राइटिंग स्किल्स भी आ गई। तो इसका मतलब है रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग, इन तीनों चीज़ों को जो है ना हम इंटीग्रेट करके डेवलपमेंट के ज़रिए, स्टोरी टेलिंग के ज़रिए हम उसका एक डेवलपमेंटल प्रोसेस जो है वो कर सकते हैं। उससे हम तीनों ऑब्जेक्टिव अचीव कर सकते हैं और जो बिहेवियर मॉडिफिकेशन कम करना चाहते हैं वो भी हमारे पास आ जाती है।